हेलो दोस्तों, welcome to Seed IT Solution YouTube channel. और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Infosys के द्वारा हाल ही में लॉन्च किए गई जावा के ट्रेनिंग प्रोग्राम के बारे में, जिसे कंप्लीट करने पे आप Infosys का ऑफिशियल सर्टिफिकेट भी पा पाएंगे। दोस्तों, अगर आप आज के डेट पे इंटरव्यू क्रैक करना चाहते हैं या आईटी कंपनी में एक अच्छी पोजीशन पे ऐसा कोडर पहुंचना चाहते हैं, तो दोस्तों जावा और जावास्क्रिप्ट ये ऐसे लैंग्वेज है जिसका नॉलेज आप लोगों को आने वाले समय पे एक अच्छा ग्रोथ दिला सकता है। और अगर आप खासकर फ्रेशर हैं तो इंटरव्यू में जब भी आप बैठेंगे तो आपसे जावा के रिलेटेड क्वेश्चंस तो पूछे जाएंगे। इसके अलावा अगर आप कॉलेज के एकेडमिक्स में बात करेंगे तो वहाँ पे प्रोजेक्ट्स बनाने के लिए आप जावा का यूज़ भी करते हैं। ऐसे में आप लोगों को एक ऐसे प्रोग्राम के बारे में मैं बताने वाला हूँ जिसमें आप लोगों को डिटेल ट्रेनिंग, यहाँ पे कोई आपको ऊपर ऊपर की ट्रेनिंग नहीं बल्कि डिटेल ट्रेनिंग बिल्कुल फ्री पे Infosys के द्वारा दी जा रही है। और इसे कंप्लीट करने पे सबसे अच्छी बात यह है कि आप लोगों को Infosys का जो सर्टिफिकेट मिलेगा उसे आप अपने रिज्यूम पे लगा सकते हैं, या फिर आप अगर चाहें तो डिफरेंट सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे लिंक्डइन में भी शेयर कर सकते हैं। इसकी वैल्यू भी उतनी ही है जितना किसी पेड सर्टिफिकेट की होती है, बशर्ते आप जावा को यहाँ पे अच्छे से पढ़ें और फिर इसके बाद यहाँ पे है ना इस सर्टिफिकेट को लें। तो चलिए डिटेल में इस फ्री सर्टिफिकेशन के बारे में आगे बात करते हैं। वीडियो पसंद आएगी लाइक करिएगा, व्हाट्सअप ग्रुप टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं लिंक डिस्क्रिप्शन पे है, ज्वाइन कर लीजिएगा, वहां पे आपको ऐसे अपडेट हमेशा मिलते रहते हैं। तो हाल ही में दोस्तों जब मैं Infosys की जो लर्निंग वाली वेबसाइट है इसे एक्सप्लोर कर रहा था तो मुझे यहाँ पे इनके द्वारा एक नया कैंपेन देखने के लिए मिला, announcing the launch of Java foundation course, जहाँ पे ये आप लोगों के लिए Java A to Z beginner to advance course लेके आए हैं, जिसमें आप लोगों को सर्टिफिकेट भी मिल रहा है। वीडियो में आगे बढ़ने के पहले दोस्तों, अगर आप अपनी प्लेसमेंट टॉप मल्टीनेशनल कंपनी में है ना आ, सोच रहे हैं और आप ये सोच रहे हैं कि आप लोगों को वेब डेवलपमेंट जैसे आज के डेट के ट्रेंडिंग टेक्नोलॉजी में अपनी प्लेसमेंट लेनी है जिसमें आपको आगे आने वाले समय पे ग्रोथ भी मिले और प्लेसमेंट की ज़्यादा टेंशन नहीं लेनी है, तो मैं आपको बता दूं दोस्तों कि OdinSchool में हाल ही में वेब डेवलपर कोर्स का अनाउंसमेंट कर दिया है। वैसे तो आपको इंटरनेट में कई सारे वेब डेवलपमेंट से रिलेटेड कोर्सेज मिल जाएंगे, तो इस कोर्स में क्या ऐसा अनोखा है दोस्तों? दोस्तों मैं आपको बता दूं OdinSchool के वेब डेवलपर कोर्स में सबसे बड़ी बात है इनका कमाल का प्लेसमेंट असिस्टेंस। कई बार आज जैसा कि अभी देखा गया है दोस्तों कि लोग यार स्किल तो हासिल कर ले रहे हैं, लेकिन जब प्लेसमेंट की बारी आती है तो उन्हें इधर उधर भटकना पड़ता है या तो प्रॉपर रोड मैप में वो अपनी तैयारी नहीं कर पाते हैं। तो यहाँ पे ये प्रोग्राम ऐसा है दोस्तों जिसमें इनके 500 से ज़्यादा हायरिंग पार्टनर्स हैं जो स्पेशली उन लोगों को हायर करने आते हैं जो कि यार वेब डेवलपमेंट का ये कोर्स इनसे करते हैं। तो अगर आप दोस्तों वेब डेवलपमेंट का कंटेंट करने का सोच रहे हैं, सीखने का सोच रहे हैं, तो आप OdinSchool के इस प्रोग्राम को अभी ज्वाइन करके दोस्तों अपनी प्लेसमेंट भी यार कमाल की लगा सकते हैं। क्योंकि अब तक आप इनके ना, मैं आपको बता दूं इसकी सक्सेस स्टोरीज एक बार जरूर आप देखिएगा। कई सारे लोग दोस्तों जो कि फ्रेशर्स थे या फिर जिन्होंने करियर पे गैप ले लिया था या फिर दोस्तों जो कि किसी और बैकग्राउंड के थे, वो इस इनके प्लेटफॉर्म पे कोर्सेज को करके है ना टॉप कंपनी में अपनी प्लेसमेंट लगा चुके हैं। वेब डेवलपमेंट की इस कोर्स में दोस्तों सिक्स मंथ की आप लोगों को ट्रेनिंग दी जाती है जो कि लाइव और रिकॉर्डेड लेक्चर्स के माध्यम से आपको मिलती है।
प्रोजेक्ट बेस्ड लर्निंग होती है, अनलिमिटेड जॉब अपॉर्चुनिटी आपको मिलती है। और इसमें दोस्तों जो फीस है वो है ninety nine thousand plus GST, जिसमें आप लोगों को तीस हज़ार रुपये का स्कॉलरशिप और एडिशनल डिस्काउंट्स यहाँ पे मिल सकता है और इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। तो आप अगर दोस्तों यहाँ पे अभी तीस हज़ार plus additional eight thousand discount पाना चाह रहे हैं तो आप अभी इसे ज्वाइन कर सकते हैं। 28 अगस्त को ये कोर्स है ना स्टार्ट होगा। बाकी लिंक आपको मैंने डिस्क्रिप्शन पे दे दिया है। ईएमआई का ऑप्शन भी अवेलेबल है और रिफंड पॉलिसी भी अवेलेबल है। एक बार विजिट जरूर करिएगा वेबसाइट को। इसके लिए डिटेल को फिल कर दीजिएगा और रिक्वेस्ट कॉल बैक पे क्लिक करिएगा। चलिए अब मैं आपको यार जो अपडेट हमें देखने के लिए मिल रहा है जावा फाउंडेशन का, उसके बारे में यहाँ पे बताता हूँ। तो जावा फाउंडेशन Certification हमें यहाँ पे देखने के लिए मिल जा रहा है, जो कि Infosys के द्वारा लॉन्च किया गया है। और यहाँ पे जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, आप लोगों को जितने भी प्री कंटेंट है उसे कंप्लीट करना है तो आपको सर्टिफिकेट मिल पाएगा। अभी प्री कंटेंट कितने समय का है इस पे हम आते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं Certification वन आवर लिखा है, लेकिन ये सिर्फ वन आवर का नहीं है दोस्तों। सर्टिफिकेट पाने के लिए आपको एक घंटे का एग्जाम देना पड़ेगा, जिसमें आपको सिक्सटी फाइव परसेंट लाना पड़ेगा। बिल्कुल फ्री होगा और आपको सर्टिफिकेट मिल जाएगा, बिगिनर लेवल का क्वेश्चन होगा। लेकिन ये Certification आप सिर्फ तभी पा पाएंगे जब इनका प्री कंटेंट आप कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं प्री कंटेंट दो हैं, एक है जावा बेसिक। तो जावा बेसिक पे जब आप जाते हैं दोस्तों तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जावा बेसिक पे आने पे इनके द्वारा ना आप लोगों को है ना, यहाँ पे जैसे कि बताया गया है जावा बेसिक पे प्रोग्रामिंग यूजिंग जावा और data structure algorithm using Java. इसमें दोस्तों सबसे अच्छी बात है कि इस प्रोग्राम में जावा पे आपको Data Structure एल्गोरिथम का भी नॉलेज दिया जा रहा है। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये कंप्लीट जो कोर्स है ना है, आप इसे कंप्लीट करने के लिए है ना लिंक आप डिस्क्रिप्शन पे पा लेंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं, आप जैसे जाएंगे पहले प्रोग्रामिंग यूजिंग जावा पे, तो ये जो प्रोग्रामिंग यूजिंग जावा का ये कोर्स है ये वन वन थ्री आवर्स का है। मतलब काफ़ी अच्छा कंटेंट आपके लिए यहाँ पे बनाया गया है, काफ़ी डिटेल में कंटेंट बनाया गया है। देख सकते हैं exception handling, object oriented programming, testing techniques, keywords के बारे में आपको इसमें पढ़ाया गया है। सेम इसी तरीके से दोस्तों आपको यहाँ पे data structure algorithm using Java भी यहाँ पे सिखाया जा रहा है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं array, link list, stack, queue, set, map, ये सारी चीज़ें आपको डिटेल में सिखाई जाएगी। ये है लगभग फोर्टी नाइन आवर्स का। तो Data Structure और जावा आप इस पर्टिकुलर प्रोग्राम्स पे है ना पढ़ पाएंगे। साथ में दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर आप इस कोर्स को कंप्लीट करते हैं तो ही आप जाके इस एग्ज़ाम को देने के लिए एलिजिबल होते हैं। और यहाँ पे प्रोग्रामिंग यूजिंग जावा का जो सेक्शन है ये दोनों ही आपको कंप्लीट करना पड़ेगा और उसके बाद ही आप इस एग्ज़ाम को देके सर्टिफिकेट पा पाएंगे। अब तक दोस्तों कई सारे लोग है ना Infosys की वेबसाइट से अपने Certification प्रोग्राम को कंप्लीट कर चुके हैं। अगर आप भी इसका हिस्सा बनना चाहते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन पे आपको मिल जाएगा, आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं और जावा के इस टेस्ट को कंप्लीट करके एक अच्छा सर्टिफिकेट प्लस साथ में नॉलेज पा सकते हैं, जो कि आज के डेट पे काफ़ी डिमांड पे चल रही है। Data Structure और जावा के रिलेटेड आपको नॉलेज मिल पाएगा। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। Thank you so much.